गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप लोगों का मेरे Vlog में। और सुबह सुबह मैंने चढ़ा दी है चाय, गैस मंदी कर दी थी, हाथ मुँह धो के फिर मैंने जोत लगाई जब तक चाय बनती रही धीमे धीमे। और आज Sunday का दिन है तो सब लेट उठेंगे। और सात, साढ़े सात हाँ साढ़े सात बजे मैं उठी थी। उसके बाद मैंने चाय बनाई है, सबको जगाऊंगी और फिर जाना है पार्क भी। तो चलिए चाय बना के और बच्चों को भी दे दूँ, क्योंकि गुड़िया का ट्यूशन है, उसे जल्दी उठना पड़ेगा आज। और ट्यूशन जाएगी और ट्यूशन का कुछ काम उसका रा, रात को जो रह गया था ना वो करना उसे। तो मैं सोच रही हूँ उनको जगा के चली जाऊँ बच्चों को, क्योंकि फिर ना एक भी छुट्टी बीच में अगर हो जाए ना तो फिर दिक्कत हो जाती है। अगर लेट तक सो जाए ना तो वही आदत बनती है फिर इनको। और रोज़ स्कूल जाना होता है तो मैं सोचती हूँ कि वही रूटीन बनी रहे, जल्दी उठना और जल्दी सोना। तो चाय भी चेक कर लूँ कहीं चीनी कम हो। और चाय रोज़ बनती है दिन में, बल्कि दो तीन बार बनती है, पर फिर भी मेरी आदत है चेक करके ही डालती हूँ मैं, क्योंकि हमेशा यही रहता ना कि कभी-कभी हो भी जाता थोड़ा बहुत कम ज़्यादा। तो चलिए चाय डाल लेते हैं। और बर्तन वगैरह सारी किचन क्लीन करके रात को मैं सो गई थी। अगर सुबह उठ के देखते हैं ना किचन में तो और अच्छा सा लगता है, क्योंकि काम पूरा रात को कंप्लीट करके सोए ना तो सही रहता है फिर। तो चलिए मैं बड़ी इसमें ट्रे में रख लूँ, छोटी थी ना प्लेट, इसमें आ नहीं पा रहे थे तो फिर इसमें रख लिया। और मशीन लगा रखी है तो कपड़े धुल रहे हैं। और पानी आया हुआ था तो पानी भी चला दिया। और काफ़ी टाइम बाद मेरा ये पुराने चैनल पर Vlog जाएगा, मैंने सोचा छोटा ही सही मेरा Vlog पर डाल देती हूँ, काफ़ी टाइम हो गया। और एक काम से अगर हम बन जाते हैं ना तो फिर ध्यान उसी में रहता है। अगर मैं काफ़ी दिन से नहीं भी डाल रही थी ना तो फिर भी मेरे मन में कहीं ना कहीं रहता था कि मैं वीडियो नहीं बना पा रही हूँ, तो मैंने सोचा आज डाल दूँ। और जोत लगा दी मैंने, तो वही मैं दिखा रही थी। तो पानी पी लूँ एक गिलास पहले, क्योंकि गर्मी में ना प्यास ज़्यादा लगती है। और चाय पीने से पहले मैं एक दो गिलास पानी सुबह उठ के पी लेती हूँ। और गुनगुना तो नहीं पीती, सुबह के टाइम नहीं पिया जाता मुझसे गर्म पानी, तो मटके का पानी पिया था। और मशीन लगाई थी ना तो यहाँ पे सारे में पानी पानी हो जाता, बालकनी मैंने साफ़ कर दी और पानी भी हटा दूँ, क्योंकि ये है ना यहाँ पे फिर जम जाता है ना तो गीला हो के पैर फिर अंदर तक जाते हैं। और झाड़ू पोछा मैंने कर दिया था, इसीलिए मैंने सोचा साफ़ कर देती हूँ। और कपड़े भी सुखाने हैं तो तौलिए अच्छे से डाल देती हूँ धूप में। और मौसम तो ऐसा ही हो रहा, बस कभी बारिश का कभी धूप का। धूप तेज़ भी हो जाती है और बारिश का भी मौसम हो जाता है, बादल से हो जाते हैं कई बार। और सुबह से ना हवा भी चल रही है। आज पार्क भी सुबह गई ना मैं, तो हाँ मैं पार्क जाके आ चुकी हूँ अभी। और उसके बाद ही मशीन तो लगा के चले गए थे, पर धुल रहे अभी कपड़े, तो जब तक कपड़े धुलेंगे और कुछ काम मुझे करना है। हाँ क्या करना है, चा वो छोले, छोले के साथ ना चावल याद रहते हैं, चावल छोले भिगो दिए थे रात को, तो छोले उबालने रख दिए थे मैंने। और ये कल परसों ही मैं पार्क से लाके मैंने गुलदस्ता बना के इसमें रखा था इसका, तो वो ख़राब हो गया, वो मैंने निकाल दिया। और जब ताज़ी फूल थे ना तो बहुत अच्छे लग रहे थे, शायद मैं शॉर्ट वीडियो में डाल भी दूँ, तो थोड़ी सी क्लिप तो मैंने बनाई थी।
तो ये जो चाय के बर्तन थे वो भी धो लूँ क्योंकि मुझे अभी बनानी है आज वो पूरी और साथ में छोले और और क्या था, खीर। हाँ खीर बनाऊंगी। तो बस चलिए, छोले मैंने जो भिगोए थे वो अच्छे से भीग चुके हैं, उनको रख दिया उबलने के लिए। और प्याज वगैरह काट लूँगी क्योंकि साथ के साथ फिर छोंक भी दूँगी। तो हरी मिर्ची ले ली मैंने, प्याज ले ली, टमाटर ले लिया, तो इनको मैंने काट लिया बारीक बारीक। और अभी जो छोले उबाले थे ना तो वो भी मैंने निकाल के रख दिए। और जीरा, काली मिर्ची, लौंग और इलायची ये सब डाला है। उसके बाद मैंने प्याज डाल दी। प्याज को भी अच्छा गोल्डन सा भून लेंगे। उसके बाद टमाटर डाल देंगे और जो हरी मिर्ची काटी थी वो भी ऐड कर दी। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। टमाटर हल्के से पक गए तो इसमें मैं डाल दूँगी हल्दी, लाल मिर्ची, पिसा हुआ धनिया और गरम मसाला भी इसमें डाला था मैंने, तो पिसा हुआ गरम मसाला डाला था और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया। जब मसाला अच्छे से पक गया तो मैंने इसमें चने डाल दिए। तो सब्ज़ी बन के रेडी हो गई। अब मैं बनाऊंगी पूरी। तो पूरी के लिए मैंने ये पूरी एक पूरी बड़ी रोटी से भी ज़्यादा आटा ले लिया और उसको लंबा सा बेल लिया। इसे चाकू से कट कर लूँगी। एक जैसी पूरी आएगी, ना छोटी ना बड़ी, तो सेम सेम काटा है ऐसे ही। तो इसे अब मैं रख दूँगी परात में दोबारा और इसके ऊपर डाल दूँगी तेल। तो उससे क्या होगा कि जल्दी बन जाएगी, फटाफट से उठाओ पेड़े को और बना लो। और एक एक पे लगाते रहेंगे तो फिर ऐसे टाइम भी लगता है। तो चलिए ऐसे मेरी पूरी जल्दी जल्दी बिल भी गई थी और फटाफट से मैंने फिर निकाल भी ली थी और छोटी छोटी पूरियाँ बनाई थी। अजवाइन डालना भूल गई तो उसके बाद फिर मैंने क्या किया, जो बाकी आटा बचा था ना उसमें अजवाइन और सूखी मेथी जो नहीं होती वो वो दोनों चीज़ें मिक्स करके और फिर बनाई थी, कुछ पूरी ऐसे बनाई थी। और मेथी वगैरह की पूरी बच्चे नहीं पसंद करते तो उनको मैंने फिर ये सिंपल वाली पूरी दे दी थी। तो सुबह का नाश्ता बन के रेडी हो गया और Sunday के दिन कुछ अलग सा आज बना लिया मैंने काफ़ी टाइम बाद। पहले बहुत ज़्यादा बनाती थी पर वही है कि अब बच्चे स्कूल जाते हैं ना तो टाइम नहीं लग पाता, फिर छुट्टी के दिन कई बार हो जाता कि चलो कुछ ना कुछ तो बना ले, वही रहता बस। तो चलिए जी पूरी बन के हो गई रेडी। साथ में बना ली थी चाय भी और कुछ पूरी मैंने जो मेथी की बनाई है वो साथ में रखी हुई आप लोगों को दिख रही होगी, मेथी और अजवाइन दोनों डाली थी। ये मैंने खीर चढ़ा दी थी साथ में, तो उसमें दूध डाल देंगे। इसे भी धीमी धीमी पकने के लिए मैंने रख दिया था। जब तक मैंने बाकी के काम किए ना अपने, तो खीर बन के भी मेरी तैयार हो गई थी। और बर्तन वगैरह तो मैंने साथ में करती रही थी, क्योंकि जब कुछ भी बनाते हैं ना खाना तो साथ के साथ बर्तन अगर करते रहो ना तो किचन में फिर ज़्यादा नहीं फैलता, इसलिए बर्तन वगैरह मैंने साथ में धो दिए थे। अब लगा लेते हैं प्लेट। तो खीर बन के तैयार हो चुकी है, तो अभी मैं इसको डाल दूँ और दे देती हूँ सबको। तो चलिए, कैसा लगा आपको vlog? अच्छा लगे तो Like करना, चैनल को Subscribe कर लेना। आप लोग मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।